Hello friends, welcome to target the exam. आज हम 50 क्वेश्चन के सेट के सीरीज़ में सेट टू करेंगे। इसे आप टेस्ट की तरह कीजिएगा और अंत में आप अपना स्कोर कमेंट में ज़रूर बताएं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन, सामुदायिक विकास कार्यक्रम किस देश की सहायता से शुरू किया गया? तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत जो ये अमेरिका के सहायता से 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निजता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो निजता का अधिकार यह अनुच्छेद 21 में है। वहीं अगर हम देखते हैं अनुच्छेद 20, तो इसमें अपराधों के दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण है। अनुच्छेद 19 में स्वतंत्रता का अधिकार है और अनुच्छेद 22 में कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध में संरक्षण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में विश्व में प्रथम देश जिसने सड़कों पर कम गति वाले ड्राइवर्स ड्राइवरलेस कारों को चलाने की अनुमति दी है, तो ये देश है ब्रिटेन। और ब्रिटेन ही क्लाइमेट इमरजेंसी लागू करने वाला पहला देश है और यहाँ के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टांका मिश्र धातु है, तो ये टीन और सीसा का है। वहीं अगर हम अदर ऑप्शंस को देखते हैं तो तांबा, जस्ता, टीन ये हमारा गन मेटल का मिश्र धातु का अवयव है और तांबा और जिंक ये पीतल का और तांबा, जस्ता और निकेल ये जर्मन सिल्वर का अवयव है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में पुरातत्व विभाग का जनक किसे कहा जाता है? तो ये कर्जन है। और रिपन के शासनकाल में 1881 में हमारा हमारे देश में नियमित जनगणना की शुरुआत हुई और इन्हीं के शासनकाल में स्थानीय स्वशासन की शुरुआत हुई। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, डफरिन, तो इसके शासनकाल में 1885 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई। कॉर्नवालिस, इसके शासनकाल में सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत हुई और कॉर्नवालिस को ही भारत में सिविल सेवाओं का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मध्य प्रदेश सरकार ने हाल ही में होशंगाबाद शहर का नाम परिवर्तित करने की घोषणा की है। इसका नाम रखा गया है, क्या रखा गया है? तो ये नर्मदापुरम। होशंगाबाद का नाम परिवर्तन करके नर्मदापुरम रखा गया है। और मध्य प्रदेश की राजधानी जैसा कि आप लोग जानते हैं भोपाल है और यहाँ के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं और यहाँ के राज्यपाल जो कि हाल ही में नियुक्त हुए हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। और मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय जो कि जबलपुर में स्थित है, यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं मोहम्मद रफ़ीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पर्वतमाला जो उत्तर भारत को दक्षिण भारत से अलग करती है, तो ये विंध्याचल करती है। अगर हम अदर ऑप्शन को देखते हैं तो अरावली, ये सबसे प्राचीन चट्टानों से बनी हुई पर्वत है। पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट ताप्ती नदी के मुहाने से लेकर कन्याकुमारी तक फैली है और पश्चिमी घाट को ही हम सह्याद्री के नाम से जानते हैं। और नीलगिरी, नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दोदाबेट्टा, और ये दक्षिण भारत की सबसे दूसरी सबसे ऊंची चोटी है दोदाबेट्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस सरीसृप वर्ग के जीव का हृदय का चार कक्षीय होता है? तो ये मगरमच्छ का जो हृदय होता है ये चार कक्षीय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मेरा खाता भाग्य विधाता किस योजना का नारा है? तो ये पीएम जनधन योजना का नारा है, जिसमें कि हर एक व्यक्ति का बैंक अकाउंट खुलवाया गया, जिससे कि उसे सरकारी लाभ जो है उसके डायरेक्ट बैंक अकाउंट से प्राप्त हो। और इसकी शुरुआत कब की गई? ये 28 अगस्त 2014 में इसकी शुरुआत हुई। अगर हम अदर ऑप्शन को देखते हैं तो उज्ज्वला योजना, जिसमें कि मुफ्त एलपीजी कनेक्शन दिया गया और इसकी शुरुआत 1 मई 2016 को बल, उत्तर प्रदेश के बलिया से हुआ था। अदर नेक्स्ट ऑप्शन है पीएम आवास योजना, इसकी शुरुआत 26 जून 2015 को हुई। और किसान सम्मान निधि योजना, जिसमें कि हर एक किसान को साल भर में 6000 जो कि तीन किस्तों में दिया जाता था, इसकी शुरुआत जो है ये 1 दिसंबर 2018 को हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा गठित हुई थी, उसी का प्रतीक चिन्ह क्या था? तो उसका प्रतीक चिन्ह क्या है? ये हाथी है। तो संविधान सभा का चिन्ह ये हाथी था। आल्प्स पर्वत के विस्तृत क्षेत्र से संबंधित देश हैं, तो आल्प्स पर्वत का जो विस्तार ये फ्रांस और स्विट्जरलैंड दोनों है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। जर्मनी में ब्लैक फॉरेस्ट पर्वत स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल के दौरान नेटिव मैरिज एक्ट पारित हुआ? तो नेटिव मैरिज एक्ट ये नॉर्थ ब्रुक के शासनकाल में पारित हुआ। वहीं देख लें एलन बरो को, तो एलन बरो के शासनकाल में 1843 ईस्वी में दास प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया। हार्डिंग, हार्डिंग के शासनकाल में 1911 में दिल्ली दरबार का आयोजन हुआ। इसी में बंगाल विभाजन को निरस्त किया गया और राजधानी कोलकाता से दिल्ली ले जाने की घोषणा की गई। और कैनिंग, कैनिंग के शासनकाल में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, न्यायालय में कार्रवाई लंबित होने के दशा में लागू की जाती है। तो जब न्यायालय में कार्रवाई लब, बहुत लंबे दिनों तक लंबित रहती है तो इस दिशा में उत्प्रेषण ये रिट जारी किया जाता है। तो मौलिक अधिकार के संरक्षण में उच्च न्यायालय अनुच्छेद 32, उच्चतम न्यायालय अनुच्छेद 32 और उच्च न्यायालय अनुच्छेद 226 के तहत पांच प्रकार के रिट जारी करती है।
ये रीट हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण, उत्प्रेषण, प्रतिषेध, परमादेश और अधिकार परीक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान ने पंचायतों के लिए कुछ कुल कितनी विषय प्रदान की गई है? तो पंचायतों के लिए कुल उनतीस विषय प्रदान किए गए हैं। वहीं अगर नगर निकाय के लिए पूछा जाए तो उसके लिए अट्ठारह विषय प्रदान किए गए हैं। तो ये उनतीस विषय प्रदान तो किए गए हैं, लेकिन ये कितने अनु संविधान संशोधन, तो पंचायती राज का जो स्थापना हुआ था ये तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ था। उसी के तहत ग्राम पंचायतों को कार्य करने के लिए उनतीस विषय प्रदान किए गए थे। और चौहत्तरवें संविधान संशोधन जो कि नगर निकाय से संबंधित है, उसमें नगर निकायों को अठारह विषय पर काम करने के लिए विषय दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है? तो मृदा अपरदन को किस प्रकार रोका जा सकता है? तो ये वनारोपण के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस राज्य में दस करोड़ साल पुराने हड्डियों के जीवाश्म मिले हैं? तो ये मिले हैं मेघालय में, और मेघालय की राजधानी शिलोंग है और यहाँ के मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा और यहाँ के राज्यपाल सतपाल मलिक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि 17 अप्रैल 2021 को भारत में अपनी पहली मेगा फूड पार्क परियोजना की शुरुआत देश किस देश के द्वारा किया गया? तो ये इटली के द्वारा किया गया। और इटली के द्वारा ये क्या कहाँ किया गया? गुजरात के मेहसाणा जिले में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत सरकार ने सिंधुवीर पनडुब्बी किस देश को सौंपा? तो ये म्यांमार को सौंपा गया था, आईएनएस सिंधुवीर। और इसकी निर्माण जो है, आईएनएस सिंधुवीर का जो निर्माण हुआ था वो हिंदुस्तान शिपयार्ड विशाखापत्तनम में हुआ था और यह पहला ऐसा पनडुब्बी था जो यह किसी दूसरे देश को दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मृगवानी राष्ट्रीय उद्यान। मृगवानी राष्ट्रीय उद्यान ये तेलंगाना में है और तेलंगाना में और भी वन्यजीव अभ्यारण्य है, जैसे पखाल वन्यजीव अभ्यारण्य, कावला वन्यजीव अभ्यारण्य। अगर हम देखते हैं तमिलनाडु, तो तमिलनाडु में कौन से हैं? वेदांतगल अभ्यारण्य, इंदिरा गांधी अभ्यारण्य और मुदुमलई अभ्यारण्य। वहीं केरल में देखते हैं तो केरल में पेरियार और पराम्बिकुलम। मध्य प्रदेश में कान्हा किसली, पंचमढ़ी और जिम कार्बेट नेशनल पार्क है। वहीं अगर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किसने भारत में ऑक्सीजन से भरे कंटेनर कंटेनरों के शिपमेंट के लिए ऑपरेशन समुद्र सेतु टू की शुरुआत की? तो ये ऑपरेशन समुद्र सेतु टू की शुरुआत ये भारतीय नौसेना के द्वारा की गई। तो भारतीय नौसेना के द्वारा ही समुद्र सेतु की शुरुआत की गई थी। उसमें कोविड नाइन्टीन में जो भारतीय लोग दूसरे देश में पर्यटन के लिए गए थे और वहीं फंस गए थे, उन लोगों को वापस देश में लाने के लिए समुद्र सेतु वन ये लॉन्च किया गया था। विश्व मरुस्थल दिवस कब मनाया जाता है? विश्व मरुस्थल दिवस ये सत्रह जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दो जून 2021 को विश्व स्वास्थ्य संगठन के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष किसे चुना गया? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष ये चुना गया डॉक्टर पैट्रिक अमोत को, जो कि केन्या से हैं। और इससे पहले कौन थे? तो इससे पहले डॉक्टर हर्षवर्धन थे। वहीं देख लेते हैं विश्व स्वास्थ्य संगठन, तो इसकी स्थापना सात अप्रैल 1948 में हुई थी और सात अप्रैल को ही विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कानून एवं व्यवस्था शामिल है। तो कानून एवं व्यवस्था ये हमारे राज्य सूची में शामिल है। वहीं देखते हैं हमारे सातवें अनुसूची में समवर्ती सूची, राज्य सूची और संघ सूची इसका प्रावधान है। और ये समवर्ती सूची ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना किसने की थी? तो इंडियन इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना रास बिहारी बोस ने 1928 ईस्वी में की थी। वहीं अगर देखते हैं सचिंद्र सन्याल, तो इन्होंने हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 ईस्वी में की थी। भगत सिंह ने हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1928 में की थी। वहीं सी आर दास, चितरंजन दास ने 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में निम्नलिखित में से किस देश में वीटो पावर नहीं है? तो पहले देखते हैं संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में वीटो पावर किन के पास होता है? जो सुरक्षा परिषद के परमानेंट मेंबर होते हैं। तो वो कौन-कौन से मेंबर हैं परमानेंट? टोटल पाँच मेंबर हैं, जो कि अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और रूस और चीन है। तो इनमें से कौन नहीं है? तो ये कनाडा नहीं है, तो कनाडा के पास वीटो पावर नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायती राज प्रणाली का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो पंचायती राज प्रणाली का मुख्य उद्देश्य यह है लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मुगल सम्राट औरंगजेब द्वारा किस सिख गुरु की हत्या करवाई गई थी? तो औरंगजेब के द्वारा सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर की हत्या करवाई गई थी। वहीं गुरु अर्जुन देव की हत्या ये करवाई गई थी जहांगीर के द्वारा। गुरु नानक जो कि सिख धर्म के संस्थापक थे और गुरु गोविंद सिंह ये सिख धर्म के दसवें और अंतिम गुरु थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से द्वितीय, ओह सॉरी यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है, यहाँ पे द्वितीय होगा, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था। तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में किन्होंने भाग नहीं लिया था? तो ये जवाहरलाल नेहरू ने भाग नहीं लिया था। तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की तरफ से किसने भाग लिया था? तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस की तरफ से महात्मा गांधी ने भाग लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चावल के साक्ष्य किस हड़प्पा स्थल किस हड़प्पा स्थल से मिलते हैं? तो ये लोथल से मिलते हैं चावल के साक्ष्य। तो और कहाँ से मिलते हैं चावल के साक्ष्य? रंगपुर से। लोथल और रंगपुर दोनों जगह से मिलते हैं, लेकिन लोथल से चावल के पहले साक्ष्य मिला था। रोपड़, रोपड़ ये पंजाब में है जो कि सतलज नदी के किनारे है। कालीबंगा, कालीबंगा से क्या क्या प्राप्त हुआ है? जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंटें वो कालीबंगा से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व पर्यावरण दिवस 2021 का विषय क्या था? तो पहले पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 5 जून को। और इसका विषय क्या था? इसका थीम था री इमेजिंग, रिक्रिएट, रिस्टोर। तो विश्व पर्यावरण दिवस 2021 का विषय था री इमेजिन, रिक्रिएट और रिस्टोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सत्रिया नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो सत्रिया नृत्य का संबंध ये असम से है। वहीं केरल का कौन कौन सा शास्त्रीय नृत्य हो गया? ये है मोहिनीअट्टम और कथकली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मई 2021 में ईरान द्वारा अनावरण किए गए सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? तो ईरान द्वारा जो अनावरण किया गया सुपर कंप्यूटर उसका नाम है सीमोर्ग। वहीं फुगाकू जो कि विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है, ये जापान के द्वारा बनाया गया। Next question, the living mountain नामक पुस्तक किसने लिखी थी? द लिविंग माउंटेन नामक पुस्तक ये अमिताभ घोष की पुस्तक है। वहीं चेतन भगत की पुस्तक है one arrange murder, half girlfriend, two states, ये सब चेतन भगत की पुस्तक है। वहीं रोमिला थापर ने हाल ही में वॉइस ऑफ डिसेंट नाम की पुस्तक लिखी थी। खुशवंत सिंह इनके द्वारा इंदिरा गांधी रिटर्न, दिल्ली और कंपनी ऑफ वुमन, इन सब पुस्तकों को लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पर्यावरण के रखरखाव के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक है? तो इसके लिए आवश्यक है सतत विकास। सतत विकास मतलब हम अपने संसाधन, हम अपने विकास के लिए संसाधनों का इस तरह उपयोग करें कि ताकि संसाधन हमारे अगली पीढ़ी के लिए बचे रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2024 की मेज़बानी किस शहर में होनी है? तो ये होनी है पेरिस में। जैसा कि अभी 2020 में होने वाला था ओलंपिक, जो कि कोविड के कारण अब भी हो रहा है, 2021 में हो रहा है, ये हो रहा है टोक्यो में। वहीं 2028 में जो होगा ये ओलंपिक होगा लॉस एंजल्स में। वहीं 2022 2022 में जो शीतकालीन ओलंपिक होगा ये होगा चीन की राजधानी बीजिंग में। चौसा का युद्ध किन के बीच लड़ा गया था? ये लड़ा गया था हुमायूं और शेरशाह के बीच में, जो कि पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में लड़ा गया था। वहीं नेक्स्ट देखते हैं ऑप्शन, तो बाबर और राणा संगा के बीच में खानवा का युद्ध पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में लड़ा गया। वहीं अकबर और हेमू के बीच में ये पानीपत का दूसरा युद्ध जो कि पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में लड़ा गया। और मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच में ये पानीपत का तीसरा युद्ध लड़ा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 2021 में इसरो द्वारा लॉन्च किया गया ब्राज़ील का पहला उपग्रह मिशन निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ये अमेजोनिया, ब्राज़ील का जो पहला उपग्रह मिशन था ये अमेजोनिया, जो कि इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया। पाटलिपुत्र के प्रशासन के विषय में निम्नलिखित में से किस स्रोत से उल्लेख मिलता है? तो ये इंडिका से मिलता है। और इंडिका किसने लिखी थी? मेगास्थनीज में, मेगास्थनीज ने। वहीं अदर ऑप्शंस को देखते हैं तो अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखी गई थी? चाणक्य। मिताक्षरा ये लिखी गई थी विज्ञानेश्वर के द्वारा। और कादम्बरी ये लिखा गया था बाणभट्ट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अशोक के शिलालेख किस लिपि में थे? तो अशोक के शिलालेख ये चार लिपि में पाई जाती है, ब्राह्मी, ग्रीक एवं अरमाइक और खरोष्ठी। तो ब्राह्मी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस वर्ष तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था? तो तैमूर लंग ने, ओह सॉरी, तैमूर लंग ने तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे? तो आरबीआई के पहले गवर्नर ये ओसबॉर्न स्मिथ थे। वहीं अगर हम देखें कि आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे, तो ये थे सीडी देशमुख। आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर सीडी देशमुख थे। और आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल 1935 ईस्वी में हुई थी और इसका राष्ट्रीयकरण एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि डेंगू किसके कारण होता है? डेंगू जो है ये विषाणु के कारण होता है। और कौन से विषाणु? ये अर्बो वायरस।
तो डेंगू और वो वायरस के कारण होता है। कौन सा पूर्वोत्तर राज्य सात बहनों का हिस्सा नहीं है? तो पूर्वोत्तर राज्य में सेवन सिस्टर्स, उसमें से कौन कौन है? असम है, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा है। तो इसमें कौन सा नहीं है सेवन सिस्टर्स में? ये सिक्किम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण गंगोत्री कहाँ है? तो दक्षिण गंगोत्री ये कहाँ है? ये अंटार्कटिक में है। और ये दक्षिण गंगोत्री है क्या? ये दक्षिण गंगोत्री भारत का पहला अनुसंधान केंद्र है जो कि अंटार्कटिका में है। और, और इसकी स्थापना, दक्षिण गंगोत्री की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में की गई थी। वहीं अंटार्कटिका में जो रिसर्च सेंटर है भारत का, तो दूसरा कौन सा था? ये दूसरा मैत्री था, जिसकी स्थापना जो है ये 1989 में की गई। और तीसरा रिसर्च सेंटर ये भारती है। निम्न में से कौन वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार है? तो ये सौर ऊर्जा जो है वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा भंडार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन बिहार किसान आंदोलन से जुड़े थे? तो इनमें हमारे कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। बिहार किसान आंदोलन से जुड़े ये राजेंद्र प्रसाद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रोजन को जलने से क्या बनता है? जब हाइड्रोजन जलता है तो ये जल बनता है। मतलब हाइड्रोजन किसकी उपस्थिति में जलता है? ऑक्सीजन की उपस्थिति में बनता है, जलता है, और इससे क्या बनता है? ये जल बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लीड बैटरी में विद्युत अपघटक के रूप में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो लीड बैटरी मीन्स सीसा संचायक बैटरी, इसमें क्या होता है? सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four का उपयोग होता है, जिसे अम्ल राज भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, औषधीय उपयोग के लिए भांग की खेती को वैध करने वाला प्रथम देश कौन है? तो भांग की खेती को वैध करने वाला प्रथम देश ये लेबनान है, और लेबनान की राजधानी बेरूत है। वहीं अगर हम जॉर्डन देखते हैं तो जॉर्डन की राजधानी ये अम्मान है। इसराइल की राजधानी यरूशलेम है और फिलीपींस की राजधानी मनीला है, और जहाँ की मनीला में ही एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है, जिसकी स्थापना 1966 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कृषि एवं कल्याण मंत्रालय द्वारा कृषि उत्पादों को सुगमता से परिवहन हेतु ले जाने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया? तो ये ऐप है किसान रथ। और अभी कृषि एवं कल्याण मंत्रालय के मंत्री कौन है? ये है नरेंद्र सिंह तोमर। आशा करता हूँ कि ये टेस्ट आपको अच्छा लगा होगा और ये काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। तो इसे शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।